बच्चों को लंच में लेना हो या हल्की फुल्की पार्टी में एज अ starter इसको यूज़ करना हो या शाम की चाय के साथ कुछ हल्का सा हेल्दी सा खाने का दिल कर रहा हो, तो मेरी इस chicken club Sandwitch की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी खैरियत से हैं। बड़ी ही आसान सी रेसिपी है, बनाना इसको बहुत आसान है, बच्चों की फेवरेट है, तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और ट्राई करने के बाद मुझे अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। चलिए तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को हम। यहाँ पर मैंने चिकन लिए हैं बोनलेस, आप इसकी क्वांटिटी अपने हिसाब से ले सकते हैं। थोड़े से भी चिकन होगा ना तो ये आराम से बन जाएगा। और आप इसको बॉईल कर लीजिए अच्छी तरीके से। बॉईल करने के लिए कुछ भी नहीं करना, हमें इसे नॉर्मल पानी के अंदर इसको ऐड करना है। साथ में ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच और 1 चम्मच ऐड करेंगे हम इसके अंदर नमक, ताकि हमारा चिकन जब खाए ना हम तो इसको बिल्कुल भी फीका ना लगे। नमक इसके अंदर बिल्कुल अंदर तक जाए और ये बिल्कुल जूसी तैयार हो। और इसके अंदर फ्लेवर के लिए हम ऐड करेंगे आधे चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर। ये बहुत ही ज़बरदस्त आपका फ्लेवर देता है चिकन के अंदर। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और आने देंगे इसके अंदर अच्छा सा बॉईल। हाई फ्लेम के ऊपर हमें इसे कुक करना है जब तक कि हमारा चिकन अच्छी तरीके से गल नहीं जाता। इसको अच्छी तरीके से बॉईल आने देंगे हम और इसको अपने आप ही पकने देंगे। बस बीच बीच में हम इसको टर्न कर लेंगे ताकि ये इवनली चारों तरफ से प्रॉपर कुक हो। जब अच्छी तरीके से आपका चिकन गल जाए तो हम इसे निकाल करके एक चॉपर में ऐड करके इस तरह से चॉप कर लेंगे। ये थोड़े बड़े चंक्स हैं, बड़े चंक्स हमें नहीं करना, एक दफ़ा और इसको हम ग्राइंड करेंगे और थोड़ा बारीक कर लेंगे इस तरह से। चिकन हमारा बिल्कुल बारीक श्रेड हो चुका है। इसके साथ साथ हम ऐड करेंगे इसके अंदर बारीक चॉप करा हुआ पत्ता गोभी। यहाँ पर कैबेज मैंने ऐड करे हैं, उसे भी हमने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है चॉपर में ही डाल करके। साथ में एक बड़े साइज़ के प्याज को अच्छी तरीके से चॉप कर लेंगे चॉपर में डाल करके और इसका पहले पानी अच्छी तरीके से निचोड़ लेंगे हाथों से। उसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे। अगर आपने पानी नहीं निचोड़ा तो आपके sandwich बिल्कुल पानी पानी अच्छे नहीं लगेंगे खाने में, तो याद रखेंगे इस चीज़ को ज़रूर करिएगा कि पानी अच्छी तरीके से हाथों से निचोड़ने के बाद ही प्याज को ऐड कीजिएगा। किसी भी रेसिपी को परफेक्ट तरीके से बनाने के लिए छोटी छोटी सी टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं, उनको अगर आपने फॉलो कर लिया ना, आपकी रेसिपी परफेक्ट तरीके से बनती है। थोड़ा सा हम इसके अंदर हरा धनिया ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पर ऐड करी है चॉप की हुई थोड़ी सी हरी मिर्चें, अगर आपको टेस्ट पसंद है तो वो ऐड कर लीजिएगा। काली मिर्च और नमक को मैं मिक्स करके रखती हूँ, उसे हम यहाँ पर थोड़ा स्प्रिंकल कर लेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में हम इसके अंदर ऐड करेंगे मेयोनीज़। मेयोनीज़ यहाँ पर तकरीबन 3 बड़े चम्मच हमने ऐड करे हैं और अब इन सारी चीज़ों को करेंगे हम अच्छी तरीके से मिक्स। अब इसको प्रॉपर तरीके से मिक्स करना भी बहुत ज़रूरी है ताकि मेयोनीज़ जो हमारी है ना चारों तरफ इवनली स्प्रेड हो। अगर आपने अच्छी तरीके से इसको मिक्स करा, ज़बरदस्त सा आपको इसके अंदर से फ्लेवर आता है, इसकी खुशबू लाजवाब आ रही है भाई साहब अभी से ही। अब जब कभी भी आपको बच्चों को लंच में देना हो ना इस तरह के सैंडविचेस, तो इसको आप प्रिपेयर कर लीजिए, रात को ही बना करके फ्रिज में रख दीजिए और सुबह को बच्चों को sandwich बना के इसके दे दीजिए। बच्चे बहुत ही खुशी के साथ इसको एंजॉय करेंगे, आपका लंच बॉक्स बिल्कुल भी खाली नहीं आएगा।
अभी इसके अंदर मैंने थोड़ा सा नमक और काली मिर्ची ज़रा सी और स्प्रिंकल करी है ताकि फ्लेवर इसका और भी ज़बरदस्त आए। आप इसे इफ्तार में भी ट्राई कर सकते हैं अगर आप पकौड़ियाँ खाते खाते बोर हो गए हैं तो। चलिए, तो हमारा sandwich का मिक्सचर हो गया है बिल्कुल रेडी। हम चलते हैं अब स्लाइसेस को कट करने के लिए। अब स्लाइसेस के साइड के एजेस को हम बिल्कुल प्रॉपर तरीके से कट करके साइड से निकाल लेंगे चारों तरफ से, और चारों तरफ से निकालने के बाद अपने ब्रेड को हम रेडी कर लेंगे। और जो ब्रेड के साइड के एजेस निकले उन्हें बिल्कुल भी वेस्ट ना करें, इनके ब्रेड क्रम्स बना करके फ्रिज में रख दें और अपनी किसी भी रेसिपी के अंदर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम करते हैं sandwich को असेंबल। sandwich को असेंबल करने के लिए दोनों साइड हम पहले ब्रेड के ऊपर लगाएंगे बटर। बटर लगाने के बाद हम इसके ऊपर रखेंगे ढेर सारा जो हमने मिक्सचर तैयार करा है उसे अच्छी क्वांटिटी में हम इसके ऊपर रखेंगे ताकि इसकी जो बाइट हम जब लेना तो बहुत ही मज़ा आए इसको खाने में। चारों तरफ से पहले इसको हम चम्मच की हेल्प से स्प्रेड कर लेंगे इवनली चारों तरफ बराबर से। अब इसी के ऊपर दूसरा ब्रेड जो हमने बटर लगा के रखा है उसको इसके ऊपर फ्लिप कर देंगे बटर लगे हुए साइड के ऊपर। और ये हो गया उन बच्चों के लिए जो बिल्कुल भी तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं। अब इसी तरह से हम बड़ों के लिए तैयार करेंगे। एक ब्रेड के ऊपर हम ऐड करेंगे थोड़ा बटर को स्प्रेड करेंगे चारों तरफ से, और दूसरे ब्रेड के ऊपर हम लगाएंगे ग्रीन चटनी। ग्रीन चटनी आप अपने अकॉर्डिंग तीखे कितना खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से लगाइएगा। अगर आप ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा ऐड कर लीजिएगा। और एक ब्रेड के स्लाइस के ऊपर हम ऐड करेंगे टोमेटो केचप। और अगर आपको भी मेरी तरह टोमेटो केचप के साथ साथ हरे धनिया की चटनी ऊपर से अच्छी लगती है तो उसे भी लगा करके आप अपने sandwich को असेंबल कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर देता है इस तरह से भी। अब हमारी सारी चटनियाँ लग गई हैं। इसके ऊपर हम रखेंगे अच्छी तरीके से जो हमने मिक्सर बना रखा है, और उसके ऊपर दूसरी स्लाइस हम जो बटर का हमने लगा रखी है वो वाले बटर वाली स्लाइस को ऊपर से कवर करेंगे और करेंगे सबको ट्रायंगल शेप में कट। अब अपने घर वालों के पसंद के अकॉर्डिंग आप जिसको ग्रीन चटनी पसंद है उसे ग्रीन चटनी लगा के दे सकते हैं, जिसे सॉस के साथ पसंद है उसे सिर्फ प्लेन सॉस के साथ दे सकते हैं। जैसा फ्लेवर आपके घर वालों को पसंद है उसी तरह से आप इसके अंदर सॉस को एडजस्ट कर सकते हैं। अब आप चाहें तो इसके अंदर बीच में चीज़ की स्लाइस भी लगा सकते हैं, लेकिन ये बिना चीज़ के स्लाइस के ही ज़बरदस्त लगती है। अब आपको बच्चों को, बड़े बच्चों को देना हो या छोटे बच्चों को जो तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं, ये रेसिपी दोनों बच्चों के लिए परफेक्ट तैयार हो गई है और आपकी हल्की फुल्की गेट टुगेदर के लिए भी बिल्कुल रेडी है। बस इसको फ्रेश रखने के लिए क्लिंग रैप में रैप करके ज़रूर रखिएगा ताकि आपकी ब्रेड बिल्कुल भी सूखे नहीं। चलिए, तो हमारे सैंडविचेस तो हो गए हैं बिल्कुल प्रॉपर तरीके से रेडी। हम करेंगे इसको बीच से कट मार्क और ट्रायंगल शेप में इसको काट लेंगे और ज़बरदस्त से हमारी रेसिपी घर में ही हो गई है Club Sandwitch की रेडी। आप भी बहुत ही इजी रेसिपी है, बनाइए घर में और अपने बच्चों के साथ इस रेसिपी को फुल एंजॉय कीजिए। चलिए भाई, हमारी सैंडविचेस हो गए हैं बिल्कुल रेडी। हम चले इसको सर्व करने, अपने बच्चों के साथ इसको एंजॉय करने। आप भी बनाएं और मुझे अपना फीडबैक भी ज़रूर दें और मेरी इस आसान सी रेसिपी को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस रेसिपी का फुल मज़ा ले सकें।
चलिए तो अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए तो अपनी दोस्त को दीजिए इजाज़त, फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी नई नई आसान सी रेसिपीज़ के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में बहुत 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 याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़, एंजॉय your sandwich.